Hello everyone, welcome to let's go ahead. Start करेंगे आज का टॉपिक Roman Numerals. क्लास सिक्स का टॉपिक है और अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे C TET, TET, P R T, तो उसमें भी आपको हेल्प करेगा। ठीक है, वन नंबर पे क्वेश्चंस उसमें भी आपके आ जाते हैं। सो नंबर roman numbers क्या होते हैं इसे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि लास्ट में कुछ क्वेश्चंस हमने रखे हैं जिससे आपकी प्रैक्टिस और अच्छी होगी, आप उसे सॉल्व कर पाएंगे। ठीक, देखिए आपको ये वॉच बनी हुई है जिसमें हमने कुछ सिंबल से इस नंबर को रिप्रेजेंट किया हुआ है। आपके डाइस है, इसमें भी हमने कुछ सिंबल्स बनाए हुए हैं जो कि एक स्पेसिफिक नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो यही क्या है, हमारा रोमन नंबर सिस्टम है। डिटेल में इसे डिस्कस करेंगे, सीखेंगे कैसे किसी नंबर्स को roman numbers में हम लिखते हैं, लिख सकते हैं। तो first is we use the Hindu Arabic system of numerals. Number लिखने के लिए हम किस सिस्टम का यूज करते हैं, हिंदू अरेबिक सिस्टम का। जैसे आप वन टू थ्री लिखते हैं तो ये आपका क्या है, हिंदू अरेबिक सिस्टम है। ठीक है, another system of writing numerals is the Roman system. एक दूसरा मेथड भी है जिसमें हम इन नंबर्स को एक स्पेसिफिक सिंबल से हम रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमारा क्या है, रोमन नंबर सिस्टम है। ठीक, फर्स्ट से लेके टेन तक के आपको roman numbers दिए हुए हैं। देखिए फर्स्ट से लेके टेन तक हम roman numbers में से कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। फर्स्ट के लिए हम वन सिंबल यूज करेंगे, सेकंड के लिए डबल लाइन, थ्री के लिए ट्रिपल लाइन, फोर के लिए हम इसे आई वी यूज करेंगे, फाइव के लिए हम इसे वी से रिप्रेजेंट करते हैं, सिक्स के लिए वी आई, क्योंकि वी क्या है, फाइव को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक स्टैंडिंग लाइन वन को रिप्रेजेंट करती है, तो फाइव सिक्स, ऐसी सेवन फाइव सिक्स सेवन, एट के लिए फाइव सिक्स सेवन एट। ठीक है, नाइन के लिए आई एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे, टेन के लिए एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे। कुछ और भी Roman Numerals हैं, देखिए वन के लिए हम वन नाइन, फाइव के लिए वी, टेन के लिए एक्स, फिफ्टी के लिए एल, हंड्रेड के लिए हम सी, सेंचुरी से आप इसे लर्न कर सकते हैं, एंड फाइव हंड्रेड के लिए डी, थाउजेंड के लिए हम एम सिंबल को यूज करते हैं। ये सब आपको लर्न होने चाहिए। ठीक है, अगर आपको ये सारी चीज़ें लर्न हो गई वन से टेन तक के लिए, और ये आपका fifty, hundred, five hundred and thousand, ये सिंबल्स अगर आपको याद हो गए तो आप आगे को किसी भी नंबर्स को आप roman numbers में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके कुछ रूल्स हैं, उससे पहले हम देखते हैं। तो first rule is rule of repetition, second rule is rule of subtraction and third rule is rule of addition. ठीक है, तो रूल ऑफ रिपीटेशन क्या कहता है, देखिए जैसे आप वन को लिखते हैं आप वन स्टैंडिंग लाइन से, ठीक है, टू को आप क्या लिखते हैं डबल स्टैंडिंग लाइन से, और थ्री को आप कैसे लिखते हैं ट्रिपल स्टैंडिंग लाइन से। देन फोर को आप किससे लिखते हैं आई वी से। फोर के लिए तो हमने फोर लाइन यूज नहीं करी। ठीक है, तो रूल ऑफ रिपीटेशन क्या कहता है आपका कि किसी भी नंबर्स को हम कि, किस में रिप्रेजेंट करेंगे, कोई भी अगर आप सिंबल अगर आप यूज कर रहे हैं तो उस सिंबल को हम थ्री तक थ्री बार ही यूज करेंगे, थ्री से ज़्यादा हम उसको यूज नहीं करेंगे। ठीक है, जैसे हमने थ्री के लिए थ्री लाइन हमने यूज करी, एक्स हमारा टेन है तो अगर हमें थर्टी लिखना होगा तो एक्स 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 क्या हो जाएगा ट्वेंटी, और एक एक्स और ऐड करोगे तो ये थर्टी। थर्टी के लिए हम क्या यूज करेंगे, ट्रिपल एक्स। फोर्टी के लिए हम फोर एक्स यूज नहीं करेंगे, ठीक है। फोर्टी के लिए फोर एक्स हम यूज नहीं करेंगे। किसी भी सिंबल को हम फोर टाइम नहीं लिखेंगे, मैक्सिमम हम उसे थ्री टाइम ही उस सिंबल का यूज करेंगे किसी भी नंबर को लिखने के लिए, ठीक है। जैसे आप सी से आप हंड्रेड को यूज करते हैं सेंचुरी, तो हम क्या लिखेंगे, डबल सी मीन्स टू हंड्रेड, और थ्री हंड्रेड के लिए हम क्या यूज करेंगे, triple C. But four hundred के लिए हम फोर टाइम सी यूज नहीं करेंगे, ठीक। रूल ऑफ रिपीटेशन आपका यही है कि हम किसी भी नंबर सिंबल को थ्री टाइम ही यूज करेंगे, उससे ज़्यादा हम उसे यूज नहीं करेंगे, ठीक है। Second rule is rule of subtraction. और एक चीज़ और है रूल ऑफ रिपीटेशन में कि हम देखिए फाइव वी है, फिफ्टी एल है एंड फाइव हंड्रेड डी है, तो वी, एल और डी इन्हें हम थ्री टाइम यूज नहीं करते हैं। जैसे वन को देखो आप, one six two three, three time हम इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। एक्स को, एक्स को भी हम अगर हमें थर्टी लिखना है तो थ्री हम एक्स लिख लेंगे, सी को भी अगर हमें थ्री हंड्रेड लिखना है तो थ्री टाइम हम लिख लेंगे, और हमें एम हम थाउजेंड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो अगर एम थाउजेंड, टू थाउजेंड और थ्री थाउजेंड, तो थ्री थाउजेंड अगर हमें रिप्रेजेंट कर लिखना है तो हम उसे ट्रिपल एम से यूज करेंगे, ठीक है। बट डी को हम डबल टाइम या ट्रिपल टाइम नहीं लिखते हैं, वी एल डी को, ठीक है। अगर हमें फाइव को अगर हम डबल टाइम यूज करेंगे मीन्स क्या है ये five five ten, but ten के लिए तो हमारा एक अलग से एक नया सिंबल हम यूज करते हैं एक्स, ठीक है। तो हम इसको डबल टाइम या ट्रिपल टाइम हम इसको कभी भी यूज नहीं करेंगे। फिफ्टी को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं, अगर आप डबल टाइम लिख देंगे तो फिफ्टी फिफ्टी क्या है ये हंड्रेड, और हंड्रेड को भी हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सी से, ठीक है। So double L, double V और डबल डी हम यूज नहीं करेंगे, ठीक है। इन तीनों के लिए ही हम इसे डबल टाइम या ट्रिपल टाइम यूज नहीं करते, ठीक है। आगे देखेंगे, सो रूल ऑफ रिपीटेशन आपको समझ में आ गया होगा। Second is rule of subtraction. Rule of subtraction क्या कहता है, देखिए हमने फोर को किससे रिप्रेजेंट किया, आई वी से। फाइव को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, वी से। तो रूल ऑफ सब्ट्रैक्शन क्या कह रहा है, फोर को हमने आई वी से, वन we से रिप्रेजेंट, वन जो स्टैंडिंग लाइन है ये क्या है हमारा वन, क्योंकि हम वन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कि स्टैंडिंग लाइन से, ठीक है। सो सब्ट्रैक्शन में क्या करें, अगर आपको किसी चीज को सब्ट्रैक्ट करना है तो हम उसको उसके आगे लिखेंगे। जैसे हमने फाइव में से वन सब्ट्रैक्ट करना था, हमें फोर लिखना था, तो हमने वी में से क्या किया, एक सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है। जैसे अगर हमें फोर लिखना है तो फोर को हम क्या लिखेंगे, फाइव माइनस वन, यानी कि वी फाइव को हमने माइनस वन माइनस वन करना है तो हम उसे आगे लिखेंगे। तो हमारे फोर को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, आई वी से, ठीक है। ऐसे जैसे अगर आपको नाइन को रिप्रेजेंट कर, नाइन को लिखना है तो नाइन को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, देखिए नाइन से, नाइन के बाद क्या आता है टेन, टेन को हम एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं तो टेन से हम एक माइनस कर देंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा नाइन, ठीक है। मीन्स अगर आपको कोई भी नंबर माइनस करना है तो हमें, हम उसे उस नंबर के पहले लिखेंगे, ठीक है। जैसे हम एल को हम 50 से रिप्रेजेंट करते हैं, तो अगर हमें 40 लिखना है तो 40 के लिए हम क्या लिखेंगे, 50 माइनस 10। 50 के लिए हम एल को रिप्रेजेंट करते हैं, माइनस कर रहे हैं तो उस न, उस नंबर को उससे आगे लिखेंगे। एक्स 10 के लिए हम एक्स यूज करते हैं, सो एक्स एल आ रहा है, मीन्स एल से पहले एक्स आ रहा है, एल 50 है उससे पहले एक्स आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, आप मतलब आपने माइनस किया, मतलब ये किसका सिंबल हो गया, 40 का, ठीक है। रूल ऑफ एडिशन इसका ही अपोजिट है, अगर हमें माइनस करना है तो हमें क्या लिखेंगे, उसको उसके बाद पहले लिख लेंगे, बट एडिशन में क्या है उसको बाद में लिखेंगे। अगर हम एल एक्स लिख रहे हैं, मीन्स ये क्या है 50, एक्स के आपका 10, तो ये क्या बना आपका 60 का सिंबल है, एल एक्स क्या है 60 है, ठीक है। और एक्स एल उससे पहले लिखेंगे तो माइनस में, उससे पहले उसके बाद लिखेंगे तो प्लस करेंगे, ठीक। Rule of subtraction I hope आप लोगों को समझ में आ गए होंगे दोनों ही रूल, ठीक है। सपोज कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज आपको 90 लिखना है तो 90 को आप क्या लिखेंगे, 100 माइनस 10, 100 को हम सी से डिनोट करते हैं, ठीक है। सी से पहले 10 माइनस कर रहे हैं तो एक्स सी। अगर हमें 110 लिखना है तो क्या आएगा, 100 और उससे बाद में लिखेंगे मीन्स आप ऐड कर रहे हैं उसे, ठीक है। पहले में क्या करेंगे आप, सब्ट्रैक्शन मीन्स माइनस कर रहे हैं, और अगर बाद में लिखेंगे मीन्स आप ऐड करेंगे उसे, ठीक है। Rule of subtraction, rule of addition. कुछ और एग्जाम्पल भी सॉल्व करते हैं जिससे ये सब सारी चीजें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक। सपोज हमें, हमें 89 लिखना है, ठीक है। 89 हम कैसे लिखेंगे, 80 प्लस 9, इसे हमें रोमन नंबर सिस्टम में लिखना है। तो 80 के लिए हम क्या लिखेंगे, देखिए एल 50 को हम लिखते हैं, ठीक है, 50 60 70 80, क्योंकि एक्स से हम किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, 10 से, तो ये हो गया आपका 50 10 10 10, 50 60 70 80 प्लस 9 को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, आई एक्स से, ठीक है। तो 89 आपका पूरा क्या हो जाएगा, ये L triple X I X, ये आपका किस 89 को हमने किस में कन्वर्ट कर लिया, रोमन नंबर सिस्टम में। कुछ और एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। 98, 98 को कैसे लिखेंगे, 90 प्लस 8, 90 को हम कैसे लिखेंगे, 100 को हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं, 100 में से हम 10 माइनस करेंगे तो उसके आगे लिखेंगे, ठीक है। प्लस 8 को हम कैसे लिखेंगे, वी ट्रिपल वन में, तो 98 को हम पूरा कैसे लिखेंगे, X C V triple one, ये हमारा क्या हो गया 98, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज 432, 432, सो 400 को हम कैसे लिखेंगे, 500 के लिए हमें क्या सिंबल यूज कर रहे थे, डी, ठीक है। तो 500 में से 100 माइनस कर रहे हैं तो 400 आएगा, तो माइनस करेंगे तो डी के पहले लिखेंगे। 30 को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, X X X, 10 20 30 और 2 के लिए डबल स्टैंडिंग लाइन, तो 430 को हम कैसे लिख लेंगे, सी डी triple X double Y. ठीक है, देखो सी डी है, डी से पहले सी आया है, मीन्स डी को हम 500 यूज करते हैं। ये कितना हो गया आपका 400, ये हो गया आपका 30 और ये हो गया आपका 2, मीन्स 432। ठीक है, कुछ और एग्जांपल लेते हैं। सपोज 75 है, 75 को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, 70 प्लस 5, 70 के लिए क्या यूज करेंगे, एल के लिए हम 50 यूज करते हैं, 60 70 और 5 के लिए हम क्या यूज करते हैं, पी। तो 75 आप ऐसे लिख लेंगे। ठीक है, कुछ एक बड़ा नंबर ले लेते हैं 2548, इसको हमें रोमन नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करना है। कैसे करेंगे, देखिए 2548, अभी तो मैं इसे प्लस करके लिख रही हूँ। ठीक है, अगर आपको प्रैक्ट-, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसे डायरेक्ट आप उसे रोमन नंबर सिस्टम में लिख सकते हैं। ठीक, 2000 को देखिए हम कैसे 1000 को हम एम से रिप्रेजेंट करते हैं, तो 2000 के लिए 2 हम आएंगे, 500 के लिए हम डी यूज करते हैं, 40 के लिए हम क्या यूज करते हैं 50 एल, उससे एक्स 10 माइनस कर रहे हैं तो उससे पहले लिखेंगे, और 8 के लिए वी ट्रिपल वन। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया double M D X L V triple N triple one. ठीक है, तो ये 2548 को रोमन नंबर सिस्टम में ऐसे लिखेंगे। ठीक, अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आप इसको नंबर को देख के ही आप उसे रोमन नंबर सिस्टम में लिख सकते हैं। देखिए three thousand three hundred five, five, three hundred fifty two है, इसे हमें रोमन नंबर सिस्टम में लिखना है। ठीक है, इसे हम बिना ऐसे प्लस करें इसे हम शॉर्टकट में लिखते हैं। तो 3000 हमें पता है, 1000 के लिए हम एम लिखते हैं, तो 3000 के लिए क्या लिखेंगे, ट्रिपल एम। 300 है, 300 के लिए हम क्या यूज करेंगे, 100 के लिए सी यूज करते हैं, 300 के लिए ट्रिपल सी यूज करेंगे। देन 50, 50 के लिए हम एल यूज करते हैं, 2, 2 के लिए हम क्या करते हैं, डबल वन। तो 3352 को हम roman numbers में ऐसे लिखेंगे। ठीक, तो आप किसी भी बड़े से बड़े नंबर को roman numbers में लिख सकते हैं। ठीक है, आगे कुछ हम क्वेश्चंस करते हैं, कुछ और प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी। Which of the following numbers in Roman numbers is incorrect, इसमें से कौन सा roman numbers में हम इसे नहीं लिख सकते, कौन सा इसमें इनकरेक्ट है। फर्स्ट देखिए क्या है, L X double one. L हम किसको लिखते हैं, 50 को। ठीक है, 50, 50 के बाद एक्स है मीन 60 हो गया, 60 के बाद डबल वन है तो ये क्या हो गया आपका 62। ठीक, एल क्या होता है आपका 50, एक्स क्या होता है आपका 10 और ये क्या है आपके 2। तो 50 बाद में लिखे हैं तो सब क्या होंगे, ये ऐड होंगे, 50 60 62। एक्स सी आई, अब देखो एक्स सी आई, एक्स हम 10 को रिप्रेजेंट करते हैं, सी से हम 100 को रिप्रेजेंट करते हैं। 100 से पहले एक्स आया है मीन्स 10 आया है तो ये आपका क्या है 90 है। ठीक है, और लास्ट पीछे से क्या है, एक स्टैंडिंग लाइन है मीन्स 1 है तो ये क्या है आपका 91। अब एल सी 100 से पहले क्या आया है, एल सी हम किसको लिखते हैं 100 को, एल हम किसको लिखते हैं 50 को। कम डिजिट कम नंबर उसके पहले आई मीन्स माइनस करेंगे तो 100 माइनस 50 क्या होगा 50, बट 50 को हम क्या लिखते हैं एल से। तो हमने देखा था कि कुछ नंबर्स हैं जिन्हें हम ऐसे आगे से सब्ट्रैक्ट नहीं करते हैं, वो हमारे क्या थे फाइव को हम जो रिप्रेजेंट करते हैं वी से, फिफ्टी को हम रिप्रेजेंट करते हैं एल से और फाइव हंड्रेड को हम रिप्रेजेंट करते हैं डी से। तो ये तीनों ही क्या है, कभी भी इस नंबर के आगे ऐसे हम नहीं लिखेंगे, ठीक है। इनके आगे क्या हो सकता है आपका एक्स से ही क्या होंगे, ये माइनस होंगे, ठीक। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट, क्योंकि हम एल सी हम नहीं लिखते हैं, ठीक, हम एक्स सी हम लिखते हैं। ये क्या होगा आपका हंड्रेड और ये होगा टेन, उससे पहले लिखा है तो हम इसको नाइन्टी से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, बट उससे आगे एल नहीं आएगा क्योंकि हंड्रेड माइनस एल तो फिफ्टी हो गया, फिफ्टी हम किसको रिप्रेजेंट करेंगे, एल से, तो ये हमारा क्या है, इनकरेक्ट है, ठीक है। Second question is the number sixty six in Roman numeral six. देखो सिक्सटी सिक्स को हम कैसे लिखेंगे, सिक्सटी प्लस सिक्स, और सिक्सटी को हम कैसे लिखेंगे, एल से फिफ्टी, एल एक्स, और सिक्स को हम कैसे लिखेंगे, वी आई। तो ये क्या हो जाएगा, एल एक्स वी आई, ठीक है। कहाँ पे देखिए L X V I second number, second option हमारा सही है। आगे बढ़ेंगे, is X C V double one is greater than L triple X V triple one, क्या ये नंबर इससे बड़ा है, ठीक है। इसे चेक करेंगे, ये देखेंगे कितना आ रहा है हमारा X C V double one, ठीक है। देखो सी से पहले एक्स है, मतलब ये क्या है आपका नाइन्टी और ये क्या है आपका V double one means five six seven, ठीक है। तो ये आपका नंबर क्या है नाइन्टी सेवन, और ये क्या है आपका देखिए L X X X V triple one, L क्या है आपका फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी एट्टी और ये क्या है आपका यहाँ तक आपका एट्टी हो गया और ये क्या आपका एट, मीन्स ये नंबर क्या है आपका एटी एट। तो is this is greater than this, yes, ये आपका नाइन्टी सेवन आ गया और ये क्या है आपका सिर्फ एटी एट आया, ठीक है। तो ये आपका क्या इससे ग्रेटर है, यस, इसका आंसर क्या हो जाएगा, यस, ठीक। आगे बढ़ेंगे, write two thousand seven hundred eighteen in Roman numerals, two thousand seven hundred eighteen. देखिए इसे हम शॉर्टकट में कर लेते हैं। टू थाउजेंड को हम कैसे लिखेंगे, थाउजेंड के लिए हम एम यूज करते हैं, टू थाउजेंड के लिए टू एम यूज करेंगे, सेवन हंड्रेड के लिए हम क्या यूज करेंगे, फाइव हंड्रेड के लिए हम डी यूज करते हैं, five hundred, six hundred, seven hundred, ठीक है। सी हम हंड्रेड हंड्रेड को यूज करेंगे, डी फाइव हंड्रेड हो गया, five six seven hundred eighteen, eighteen हम कैसे लेंगे, एटीन टेन, टेन को हम एक्स से डिनोट करते हैं और एट को हम फिर वी आई से, तो ये क्या हो गया आपका एटीन, टेन और ये एट, एटीन, ठीक है। तो ये आपका टोटल हो गया double M D double C X V triple one, ठीक। तो ये किसमें आ रहा है आपका थर्ड ऑप्शन में, ठीक है। तो थर्ड हमारा क्या हो गया, सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, C M L double X I is equal to, ठीक है, ये देखिए किसके इक्वल है, ये सी एम है, हाँ जी, एम हम किसको डिनोट करते हैं, थाउजेंड को, और सी से हंड्रेड को। तो थाउजेंड से पहले हंड्रेड आ रहा है, मीन्स थाउजेंड में से हंड्रेड माइनस करेंगे, ये क्या हो जाएगा, नाइन हंड्रेड हो जाएगा। और ये कितना है आपका, देखिए एल से हम फिफ्टी को डिनोट करते हैं, फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी, तो ये क्या बना आपका सेवेंटी और ये टू, तो ये कितना हो गया nine hundred seventy two. Second option हमारा सही हो गया। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं। Add X C I V and C C X double one, give the answer in numerals. इन दोनों को हमें ऐड करना है और जो हमारा आंसर आएगा उसे भी हमें नंबर सिस्टम में, रोमन नंबर सिस्टम में हमें उसे लिखना है। ठीक है, तो पहले इन दोनों को देख लेते हैं। एक्स सी आई वी, इसे हम क्या लिखेंगे, देखो एक्स जो है सी से पहले आ रहा है तो ये क्या है आपका नाइन्टी और ये क्या है आपका फोर, तो ये क्या हो गया आपका ninety plus four ninety four. And second number क्या है आपका double X V X double C X double one, double C क्या आपका hundred hundred two hundred, two hundred में एक्स क्या आता है आपका टेन, टू हंड्रेड टेन और ये क्या हो गया आपका टू। ठीक है, ये हो गया आपका टू हंड्रेड। एक्स को हम टेन से डिनोट करते हैं और इसे टू से, तो ये क्या हो गया आपका टू हंड्रेड ट्वेल्व। दोनों को ही हमें क्या करना है, ऐड कर देना है, दोनों को ऐड कर देंगे तो ये क्या कितना आ गया आपका थ्री हंड्रेड सिक्स। तो थ्री हंड्रेड सिक्स को हम roman numbers में कैसे लिखेंगे, देखिए थ्री हंड्रेड को हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और सिक्स को हम क्या लिखते हैं वी आई, तो ये क्या हो गया आपका आंसर हो गया ट्रिपल सी वी वन। ठीक, सो सारे क्वेश्चंस हमारे सॉल्व हो गए। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, so please like share and subscribe my channel and bell icon को जरूर प्रेस कीजिएगा जिससे कि आपको आगे के नोटिफिकेशंस भी मिलते रहें। Thank you, thanks for watching, bye bye.